असलाम वालेकुम वेलकम टू जेवास किचिन आज मैं बनाने जा रहे हूँ आलू टिकी उसके लिए मैंने ले लिया है खुकर और उसमें मैंने ले लिया है साथ आलू अभी इसे मैं कैसे बॉयल करूँगी मैं वह आपको बता दे थी यह न्यू टिक है तो हमें पहले ओइल डालना है पुकर में फिर उसके बाद उसके उपर हमें सारे आलू रखना है और हमें उसके उपर जो है थोड़ा सा पानी डालना है यह मैं आपको बता दे थी हूँ कैसे वह पानी डालना है हमें कि थोड़ा सा अदा ग्लास लेके थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है ऐसे पानी डाल के हम इसमें जो है उसे बॉल करने रख देंगे यह बहुत आसान तरीका है प्लम पानी में बॉल अच्छे तरीके से हो जाता है गैस मैंने चालो कर दिया है अभी मैं इसे फास्ट फ्रेम पर एक सीटी रोंगे एक सीटी और स्लो फ्रेम पर दो से तीन अलो हुमारे जो है बॉल हो चुके है अब देख सकते हैं सुख चुके हैं तो जब चेक कर लिजे देखिए अभी मैं आपको स्किन निकाल के भी दिखा दूँगी तो कैसे बॉल होते हैं हाली एक्तम सॉफ निकाल के दिखा दिया है मैंने अभी हम आलो तिक्की बनाने का क्रोपेशन कर लेते हैं से पहला हम नहीं यह ले लिया है सारे में अभी हम आलू को जो है अपने अपने प्रश नहीं करना है स्मैश करना है कर लेते हैं हमारे अलू पूरे स्मैश हो चुके है अच्छी तरिकी से उसको स्मैश करना है अब भी जो हम इसमें अपना सारह मसालायाच कर लेंगी जो हम्यास दिक्की बनानत्र लखत perfect टोड़ा से डालना है हमें इसके बाद हम डालेंगे आम चूर पाउडर और काला नम्मत तो थोड़ा सलेना है हमें और फिर हम डाल देंगे धनिया जीरा पाउडर जीरा पाउडर थोड़ा सा एक स्पून धनिया पाउडर फिर हम इसमें अड़ कर लेंगे थोड़ी सी कोट मीड और दो हरी मिर्ची बारीच चॉप की हुए में पिर हम अट करते हैं चिली फिक्स जो में चिली पोक्टर में यूज नहीं करती हूं चिली फिक्स दो स्पून तो हम आट करनेगे रॉवा जो यह विस्पी बनने कि लिएम यूज करते हैं एक स्पून रॉवा थोड़ा साल्ट और चावल का आटर दो स्पून इस सारी में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगे और अभी हम इसे मिक्स कर देते हैं नि कि अच्छे से खर्णा रिक सारे अलू को तो बध्रोब योचान चार्श है अब यह मिस्की तिकीया बनाना चालू करेंगे और यह रहा है परस्ट की रेडी हो रहा है आलू तिक्की देख़िए तिम अच्छा शेप देना है राउंड छोटा-छोटा तो क्या अलू के दिक्कियां फुट्टी नहीं है यह बहुर दिलिकेर होती है हमारा आगे से देखिए पीचे से देखिए तिक्या रडी हो चुकी है अभी हम बनाएंगे सेकें आलू के तिक्या ऐसे ही करके हम अपने जो है छे से साथ आलू के तिक्या बना देंगे सेकें रडी हो चुका है देखिए छोटा छोटा बनाना है अभी हमारे आलू के तिकी रेडी मैजिक अभी हम इसे जो है फ्राइ कर लेंगे फ्राइपेंड दे लिए हैं उसमें तेल डाल देंगे जैसी तेल गर में हो जाता है चेक कर लेते है तेल गरम हुआ है तो अभी अपने आलू के तिकी ड्या efecto बनाना कई प्राइपेरेंगे इसे हं दूसरा भी पल्टी कर देंगे आपने सारे आलू के तिक्की जो है पल्टी करने सारे फ्राई हो चुके है जैसे दूसे तरफ से फ्राई हो जाता है एकदम टेस्टी है देखिए फ्राय तो बहुत अच्छा हुआ है और अपने आलू की टिक्की निकाल देंगे टीशूर पर माजिक तो देखिए कितना अच्छा बना है मेरा आलू टिक्की चेक कर सकते हैं खातों नहीं सकते हैं विरोजा है हमारा तो आप भी बनाएए मेरे रेसिप्पीज और लाइक और शेयर करने मत बूलना अल्ला हफिज टेक केर बी से स्टे होम